वेडियो की हमें काफी रिक्वेस्ट आई थी लेकिन हम कुछ टाइम से वीडियो नहीं बना पा रहे थे क्योंकि हम ठीक नहीं थे और जब हम बाकी चीजों से अच्छी वीडियो नहीं बनेगी तो लेकिन आज हमने सोचा कि चलो यह मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो यह बनाई जाए और आप लोगों ने हमारा साथ दिया उसके लिए थैंक यू और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब और यह मर्सचनरी शब्ध यूजिया ही नहीं यह लिए यह तमाम जो यह देश द्रोही सादीह हं इत्या बिलें की जाली दे रहे है वह काम कृब्सरंड़ इसिमें तुम एप साथ floor हुगे साथ हुग क्यों अगलया है आपको मालूम है कि एंगलो सीख वार में अंग्रेश थोड़ी लड़ रहे थे अंग्रेश तो किबल वो नितुर्ट के रोल में थे ऑफसर के रोल में थे बागी तो सभी यह लालकूरती थे आज भी आप मेरठ में तमाम के इंटोर्मेंट में जाओगे तो लालकूरती क्या है अभी इतिहास क कि एए मेरे कोई नफरत नहीं पार नफरत होनी भी नी चाहिए क्योंकि उस समय आप विज का छोड़ दीजिए पूरी बैवस्ताई पूरी बैवस्ताई Radio जो थी वो जिसको आप आप कहते हैं मशनरी वह थी ड़ा पुरा महसनरी थे, पुलीस क्या थी, पूरी महसनरी थी, वही लोग जो वर्ड वर वर वन लड़े थे, उन्होंने अंधार धूंद गोलियां चलाई, जलियां वाला बाग में, चलिये आप अपना कर्तब निभा रहे थे, आप हुक्मान रहे थे, आप अपने नमक हलाली का प आप एक मेरे को किसी भी आर्मी के एक्जाम में एक, आप क्वेश्चन मुझे दिखा दो, what was the contribution of INA towards the freedom movement, एक क्वेश्चन दो, हमको दिखा दो, on the contrary, what we were told, I can't even describe, कि सुभाष बोस वस डेट, सुभाष बोस वस दाट, अब विश्वास नहीं करोगे कि लोगों ने, तब कि इस तरीके से सही ओग दिया, महिलाए अपना चेन निकालके, ठेला वाला अपना, जो भी उससे बन पड़ा, मतलब लोग ऐसे लगता था कि उनोंने एक आवाहन दिया, और आप समझ नहीं सकते हो कि कितना, कितना पैसा, all over the subcontinent and in Southeast Asia, तो मर्सेनरी के लिए मही थाओ, हमारे लोगों ने सेकेंड वल वार के लिए तो पैसे नहीं दिया, इंडियन्स वे नोट अलावड एनिवेर नेर दे गुर्खा सेंटर्स, ताप उसको क्या करोगे? विकास दे ट्रीटे यू लाइक महसेनरी और दुनिया की कौन सी सरकार है, जो सडक और हवाई अड़नी बनवाती है साब, लेकिन सरकारों को ये भी तय करना होता है, कि उस सडक पर विचारधारा कौन सी दोडेगी, और ये तो थे, ये भूके नंगे थे, ये ब्रिटेन व ये तो हमारे हां से पैसा जाना शुरू किया, तब ये रोप का रिनासा शुरू हुआ, दिस इस आरेसन सिंग, यूर वाचिंग डिफेंसिव ओफेंस, एट अगस्ट नाइटीन फॉर्टी टू, कुईंट इडिया मॉव्मेंट लांच किया गया, जिस दिन ये लांच किया गया, उसकी दिन कॉंगरेस के जितने शिर्श के नेता थे, उन लोगों ने अपने आपको गिरफतार करवा लिया, वो सब एक ही जगह पे थे, गिरफतार हो गये, अब आठारास वो आठ अगस्ट उननेश सो ब्यालिस से लेके, जब तक दित्व महायुद वर्ल्वार टू खतम नहीं हुआ, कौन हिंदुस्तान की आजादी के लिए जब दुजहद कर रहा था, सिर्फ एक व्यक्ति जिसका नाम था नेचाजी सुबास चंदरबोस, क्विट इंडिया मुवमेंट, तो वो डैंप स्कुइब जिसको बोलते हैं, लीडरलेस हो गया था, नित्यत्र ही हो गया था, तो वो अपने अपने डिरेक्शन में थे, कुछ लोग चला रहे थे, लेकिन उसमें कोई दिशा नहीं थी, क्योंकि शिर्फ नित्यत्र जेल में थी, तो एक आदमी पूरे दुनिया भर में ये जंग, आजादी की जंग लड़ रहा था, और उसने इतने छोटे से वक्त में, एक सेना तयार की, एक सरकार का गठन किया, वो सरकार जिसको नौ से और दस से ज़्यादा जितने एक्सिस पावर्स थे, सब ने उसको माननेता दी, उसने अपना करिंसी जारी किया, उसने अपना स्टैंप जारी किया, उसने अपना एंथम बनाया, उसने अंड आजादी तो वहाँ डिक्लियर हो गई थी बाद में वह व्यक्ति जब कि स्टेट से एक्जिट कर जाता है उसको एक्जिट करवाया जाता है तो उनके लिए सिर्फ एक बड़ा आसान काम था काम था ट्रांसफर ऑफ पावर आजादी की तो गोशना उन्हों नहीं कर दी थी अब इसके पीछे कई कई माने लगाया जाते हैं और वो बही अभी जो बाते खुल के आ रही हैं कि आपने कहा जो कि हमेशा कहा जाता है कि गांधी ने कहा कि हमको तो बिना ढाल के मिल गई आजादी तो साथ हजार में से चब्विस हजार आजाद धिन फौच के लोग शहीद हुए थे कितनी बड़ी कुर्बानी थे और वो चब्विस हजार की कुर्वियानी बेर्थ नहीं हुई थे वो चाहे उसको जितना भी दबाया गया हो लेकिन वो एक लौग की तरह एक लौग की तरह वो सारे हिंदुस्तानियों के दिलों को उसमें उसने आग लगा दी थे और तभी आपको मालूम है कि जबलपूर में जो म्यूटिनी हुई नौ सेना में म्यूटिनी हुई वो सारा का सारा एक आस्मॉसिस था ये नेता जी सुबाश चंदर बोस के आएने का और तब हिंदुस्तानियों ने सारी अंग्रेजों ने ये एहसास किया कि हमारा जो में इंस्टुमेंट था जिसको जिससे हम जिसके द्वारा हम रूल करते थे वो इंस्टुमेंट ही मेरा गड़वड हो गया है उस पे भरोसा नहीं किया जा सकता है आज काल एक बड़ी चर्चा हुई मरसेनरीज की कौन मरसेनरी है और कौन नहीं मरसेनरी है तो आपको मैं बता दूँ कि किसी भी समय अंग्रेजों की संख्या हिंदुस्तान में असी हजार से ज़्यादा नहीं हुई थे किसी भी समय असी हजार से लेकर और समय मैं जब आजादी मिली थी तो चलिए तीस करोड तीस करोड हमारी आबादी थी असी हजार लोग तेतिस हजार करोड पे हुकूमत चला रहे थे और वो हुकूमत किस के किस के बलबूते पे तो उस समय की जो सेना थी उसके बलबूते पे पुलीस की नहीं आपको तो मालू है आर्मी से ही डेपुटेशन पे जाते थे आज भी यूपी में कप्तान साब कहा जाता है इस पी साब को है ना तो डेपुटेशन पे जाते थे क्योंकि उस समय कोई वो एक ग्रेट गेम चल रहा था रश्या के साथ उसके अलावा तो कोई थ्रेट परसेप्शन था ही नहीं सारा का सारा थ्रेट परसेप्शन इंटर्नल था उसके पहले अंगलो मराथाज War, Anglo-Gurrkha War, Anglo-Seek War. हमारे पुर्वजों ने भी लड़ा, Anglo-Seek War. ठीक है ना? आपके पुर्वजों ने भी लड़ा होगा, ये तमाम लड़ाईयां जो है. इसका मतलब ये है कि जब जैसे ब्रिटिश ने ब्रिटिश का जब expansionism सुरू हुआ तो उन्होंने सबसे पहले East India Company की जो आर्मी बनाई तो बिंगॉल आर्मी बनाई बाद में तीन presidency आर्मी बनी तो बिंगॉल आर्मी जिसको लाल कूरती बोलते हूँ ये जितने ये East India Company की आर्मी थी वो लाल कूरती ये थी तो उन्होंने भरती किया हमारे लोगों को अब हमारे पूरवज आपके पूरवज क्योंकि मैं जिस इलाके से आता हूँ उसी बेल्ट से आप भी आते हैं तो हमारे लोगों ने उनको पुरानी बेवस्ता से मुगल बेवस्ता से उनको कोई दुश्मनी होगी या कोई रोश होगा वो भरती हुए तो जहां जहां उनको लड़ाए गया उन्होंने लड़ा आपको मालूम है कि अंग्लो सीक वार में अंग्रेज थोड़ी लड़ रहे थे अंग्रेज तो किबल वो नितुर्ट के रोल में थे आफसर के रोल में थे बागी तो सभी ये लाल कूरती थे आज भी आप मेरट में तमाम के इंटोर्मेंट में जाओगे तो लाल कूरती क्या है अभी ये इतिहास कोई जानता नहीं लेकिन मैं तो मानता हूँ कि जिसने भी उस समय लड़ा हम गुलाम थे उसके पहले मुगलों के गुलाम थे उस समय भी जो लोग मुगलों के नीचे लड़ते थे वो भी मरसनरी थे हमारे पुरवज भी मरसनरी थे तो उसमें तो कोई ये है नहीं आप मरसनरी शब्द इस्तमाल करना चाते हैं कोई सब्द इस्तमाल करना चाहते हैं, उनको नौकरी चीए थे, उनके पास कोई साधन नहीं थे, मैं आप, मैं लोगों से पूछता हूँ, मरसनरी, चलो मैंने, पहला पहली बात की, मैंने कभी ये मरसनरी शब्द यूज किया ही नहीं था, ये जो, ये, ये तमाम जो ये ही साध्डा हक इत्थे रख वाले हैं, ये इगाली दे रहे हैं, वो मरसनरी वाला काम था, वो साध्डा हक इत्थे रख, तुम इंगलेंड की सरकार से मांग रहे हो, मांग रहे हो, कि साध्डा हक इत्थे रख, तुम खालिस्तानी हो, कि कैनेडा और यूएसे में तुम कह हो जाके साड़ा ते ये ये सारे वही नालाइक हैं ये आपने मरसनरी का डेफिनेशन आप छोड़िए हम क्या आप उसको किसी काटेगराइस क्यों करें उसको मैं उसको उसकी व्याख्या क्यों करें लेकिन मैं आपको एक सिंपल सा चीज बताता हूँ कि जब आपने आजाद हिंद फाज की बात कि आजाद हिंद फाज यानि कि आएने किसके खिलाफ लड़ रही थी सब जपैन में उनके किलाफ हिंदुस्तानी ही न, वो हिंदुस्तानी जो ब्रिटिश के लिए लड़ रहे थे, है न, उस लड़ाई में अगर आपको पक्छ लेना पड़े, तो आप किसका पक्छ लेंगे, वो ब्रिटिश सेना का, या आएने का, मेरा पक्छ तो आएने के साथ होगा, अब आप समझें के मरसनरी और, मैं त जो बी आपके माध्यं से जो लोग भी इसको सुनेंगे, कि दोनों में उधर हिंदुस्तानी, इधर भी हिंदुस्तानी, तो आप आएने का पक्छ लेंगे, या, आप प्रिटिश हरमी का पक्छ लेंगे, आपको पता चल लिएगा, मैं तो सुबा से न, वोस के आएने के सा तो उस लड़ाई में मेरी कोई नफरत नहीं है मेरी ब्रिटिश इंडिनामी उस समय ब्रिटिश आमी से मेरी कोई नफरत नहीं है और नफरत होनी भी नहीं चाहिए क्योंकि उस समय आप फौज का छोड़ दीजिए पूरी बैवस्ता ही पूरी बैवस्ता ही जो थी वो जिसको आप कहते हैं मरसनरी वो थी, ICS क्या था, पुरा मरसनरी था, पुलीस क्या थी, पुरी मरसनरी थी, और अगर आप उसको देखें कि ये मरसनरी एटिट्यूड, मरसनरी एटिट्यूड का इसका फरक क्या हुआ, कि जो हमारे, हमारी जो सुरक्षा सेनाय थी, उसे मैं, बिलिटरिली प्री डॉमिनेंट थी, या जो हमारा ICS था, वो हुआ क्या कि, वो अंग्रेज निकले हैं, और अंग्रेज इनको बड़ा बुली करते थे साथ, बुली इन दे सेंस कि आप फॉज में, पहले तो आपको मालूम है, 1922 में हलका हलका स्टार्ट हुआ, वर्ल्ड वार वन में कोई अपसर अपसर में नहीं लेते थे, और आपको एक और बात मता दू मैं, 1885 में एक लेटनेंट करनल की पे एक 1100 रुपे थी, और एक सिपॉई की पे थी 15 रुपे मई ने, आप समझ रहे हूँ? तो मैं यह नहीं कहता हूँ कि यह मरसनरी थे, लेकिन उन्होंने एक मरसनरी से न तयार की थी, और जलियां वाला बाग में, अब चलिए आपने वर्ल्ड वर्वार वन में जीता है, इंडिया गेट के उसमें आ गया, नाम आ गया है, लेकिन उसी वर्ल्ड वर्वार वन के बाद, क्या होता है? वही लोग जो वर्ल्ड वर्वार वन लड़े थे, उन्होंने अंधा धूंद गोलियां चलाई, जलियां वाला बाग में, चलिए आप अपना कर्तब निभा रहे थे, आप हुक्म मान रहे थे, आप अपने नमक हलाली का परचे दे रहे थे, वो एक अलग बात है, लेकिन उ उसके बाद खुशी जाहिर करना, कि यार वो उसके सुबेदार मेजर से पूछा, उसने का मैने तो मैगजिन खतम गए नहीं, तो मैं तो और चलाता भी, ये बयानते लोगों के, तो आप इसको क्या कहेंगे साथ, और उसके बदले में हम आपको मिला क्या, रोल वाट अट जलियां वाला आपको क्या डॉमिनियन स्टेटस मिला, पूरी दुनिया को, जितने भी कई कॉलनाइज कंट्री थे, उनको डॉमिनियन स्टेटस मिला, आपको तो कुछ नहीं मिला, वो तो ल्यूटियंस डेली नया नया खड़ा हुआ था, और ये तो थे, ये भूके नंग को किया, तब ये रोप कारिणासा चुरू हुआ, ये लोग आपके पैसे से, उन्होंने लुटियंस डेली बनाया, ये भूकों नंगों को जब ये दिखा, ये लुटियंस के बंगलों और ये भवे, राष्टपती भवन आपके पैसे से, तो उन्होंने का, ये यार अभी नेया बनाया हम तो इसका मज़ा भी नहीं नहीं है, that was one of the reasons, that they did not leave India, तो आप इसको क्या बोलेंगे, क्या हमको मर्सनरी की तरह वो तरह हम, हमको नहीं बना के रखाता उन्होंने, आपको मालूम है, 1857 के बाद, इंडियंस का पार्टिलरी में बैन हो गया थान, वो फिर बा वे नॉट कमिशन इन रेजिमेंट ऑफ आटिलरी, तो क्या उन्होंने मर्सनरी से न तयार की थी की नहीं की थी, दूसरी बात, आपको मालूम है, आज ये सारे ये सड़ा हक इत्थे रखवाले, ये अंगरी जी बोलते फूरते फिरते हैं, कई इसमें गुर्खा रेजिमें वो अपने गुर्खा स्लोग को लेके अच्छाचे हिल स्टेशन पर उनके आप देखें तमाम सेंटर्स देखोगे, वहाँ पर इंडियन्स वेर नाट अलाओड एनिवेर नेर दे गुर्खा सेंटर्स, ताप उसको क्या करोगे? बिकाज दे ट्रीटेटेड यू लाइक मरसेनरी और हम इसके यह नहीं कहते हैं, क्या खिर कोई बवस्था है, क्या है बाई जो शाषक का है, तो लोगों को नौकरी चाहिए, एक बटैलियन है, इंडियन आर्मी में जिसका बैटल आफ हॉनर है, नाम नहीं लूँगा मैं, मैं तो कहे रहा हूँ, कि मेरे पुरवजों ने भी वो लाल कूर्ती में सर्व किया, मंगल पांडे जैसे था, उन्होंने भी सर्व किया, ठीक है, मैं तो मानता हूँ कि हमको मसनरी को करने मजबूर था, उसके राजनीतिक कारण रहे होंगे, जो भी कारण रहे होंगे, सबसे बड़ी चीज है कि अंग्रेजों ने आपको ये भी एक बात बताता हूँ मसनरी का अंग्रेजों ने हमेशा हारी हुई जो सेना होती थी उससे वो अपना अपना सैन ने बल जो है उसको बढ़ाते थे अंगलो सीक वार में सीखार गए फिर जब 1857 आया तो इन्होंने कहा कि देखो ये पुर्वईया लोग है ना ये पुर्वईयों ने तुमको हराया है इनका साथ मत देना and that is why the Sikhs never you know 1857 में they were with the British ठीक है उसी तरीके से अंगलो गुर्खा वार में पुर्वईयों ने गुर्खा को हराया था फिर वो ट्रीटी अफ सुगावली हुआ और उसके बाद से फिर गुर्खास को हारे हुए लोगों से ये फिर अपना यह करते थे और मैं आपको बता रहा हूं इतिहास देखे साथ जब लोगों को कि कर में इनकर्वीनियंस होगा यह सब सुनके कि यह जितने आप यह देखते हैं ना यह डेकन हॉर्स पुना हॉर्स यह मतलब जितने हमारे रेजिमेंट से यह यह वेरी रिच लिगिसी बट वाट काइंड अफ लिगिसी मराठा लिगिसी मराठा जने 40 साल तक लड़ा एंगलो मराठा वार्स लेकिन वोगों जब हारते थे तो उनका न्यूकलियस न्यूकलियस लेके वो हारे हुए फोर्स उनके कैवलेरी से उन्होंने जैसे यह रेजिमेंट्स बना दिये उन्हों अब मैं यह नहीं कहता हूँ का आज एक बेवस्था है उस समय भी बेवस्था थी उसके पहले मुगल की बेवस्था थी आप उसकी बात कर रहें साब आपके जितने क्लासिकल म्यूजिशन्स हैं इंडिया में वो हंड्रिट परसेंट हंड्रिट परसेंट वेर हिंदूस हुएर फोर्स तु कनवर्ट डागरबंदू तो यह दो तीन उसके पहले दो तीन सौ साल पहले स्वारी दो तीन जेनरेशन पहले कि जब इस पर जैपूर के पास कौन सी जगह है कोई एक चोटा सा प्रिंस्पा प्रिंस्पालिटी था उसके अख्वर ने हमला किया हमला किया तो वहां का जो राजा जो था समोखन सिंग ही वाज़ वेरी गूड रुद्रवीना प्लेयर उसने ही लेटर और वाज़ फोस्ट तो कनवर्ट तो इसलाम ही बिकेम नवाब खान और बाद में वो इसका मिया तेन साथ तांसेन का दमाद बना तो क्या करेंगे आप उसको अब जो दर्जा दे दे आप मर्सिनरी म्यूजिशन बोल दे या जो भी कहते हैं बेवस्था वही थी तो हम तो इसकी बात कर रहे हैं लेकिन इसमें कटूता नहीं होनी चाहिए कटूता नहीं होनी चाहिए कुछ इतिहास के पहलू है जिसके बारे में हम भी समझते कि ऐसा नहीं होना हुआ होता तो अच्छा थे मुझे याद है मैं एक अपनी स्कूल का एक पटना में गेट टूगेजर करवाया थे तो एक बुज़र्ग थे उस समयज के नाइटीन थर्टी एए उसी दोरहन के थर्टी एट थर्टी नाइट के पास आउट थे वो और मैंने उनको इन्वाइट किया है वो और उनके एक क्लास फेलो करनल महभूब एहमद वो भी आया थे एटी एट की बात है फौज हमको आएने के बारे में कुछ ज़्यादा बताय नहीं जाता था तो ऐसी बात हुआ मजाक हो रहा था फिर ये बुज़र्ग लोग थे हमने कहा कि आप अपना एक्सपीरियंस पताईए तो उन्होंने कहा कि बर्मा फ्रंट में इनका हमला हो रहा यह हमको तमाम गालिया दे रहे थे अंग्रेजों के चम्चे यह वो करके लेकिन मुझे ऐसा लगा कि हो सकता है कि इसमें महभूब भी हो तो मौटर फायर खोलने के पहले तो मैंने थोड़ा डिले किया इसके पहले तो हम लोग सब हस रहे थे वो भी हस रहे थे यह भी हस र रहे थे कि यह देश के लिए लड़ रहे थे उनकी उनका अपना जो भी रीजन रहा हो अपनी अपनी सोच तो इस बात को इतनी कटुता से नहीं लेनी चाहिए लेकिन हाँ एक बात जरूर मैं कहूंगा कि उसका असर बड़ा बुरा हुआ चाहे वो बिरोक्रिसी में मरसनरी हो या आर्मी में जो भी है आप जो भी उनको कहना चाहें ठीक हो ब्रेव थे तो हमारी उसमें हमारे राजाराम चंदर जी के समय से बहादुरी के हमारे वो हैं हमारे खून में लेकिन ये उसको ये कहना कि ये आप अगर उसको दरजा दे रहे हैं कि मरसनरी इसका जो भी शब्षब इस्तमाल कर ले उसका एक असर ये हुआ कि मैंने जो आपको कहा कि ये ये लोग हमेशा बहुत इंफिरियॉरिटी कॉंप्लेक्स सफर करते थे अंग्रेजों को लेकर उनके तरह बोलना उनके तरह कपड़े पहनना उनके तरह वो करना उनके गाने गाना उनके चीजें वही रह गई हैं वह इंफिरियॉरिटी कॉंप्लेक्स फिर उन्होंने आजादी के बाद अपने ही लोगों पर थोपना शुरू कर दिया और वहीं से करप्शन शुरू हुआ क्योंकि उन्होंने वह तो माइंड सेट में वह अंग्रेज थे उनको एप करना चा रहे है कि जब हम किसी को अपना नहीं समझते हैं तो हम उसी से पैसे लेते हैं आप किसी ओहदे पे हो आप अपने छोटे भाई से तो पैसे नहीं लोगे ना लेकिन दूसरे सो ले लेते हो आप कि कि उसको आप अपना नहीं समझते हो तो उसकी बुनियाद वहीं से शुरू माफ कीजेगा एक कहावत है ना सॉरी फ़र में लैंग्विज सकप पिस डाउं अंग्री जी में कहावत है हिंदी में बोलूंगा तो इसका शायद बड़ा गंदा लगेगा सुनने में बट वो एटिट्यूट था और इसलिए आज वो जो जो ये ये वाले जो है ना ये पिस डाउन वाले उनको इस बात की बड़ी तकलीफ हो रही है कि अब लोग हकीकत कैसे उनको हकीकत कैसे पता चल रहा है दूसरा आपने कहा मरसनरी का और उसमें आपने डिफरिंस पर ये पूछा है सब आप कौन होते हैं डिफाइना मैं कौन होता हूं डिफाइन करने वाला जनता तो खुड डिफाइन कर देती है फर्क आपने आएने के बारे में पूछा है आएने का जब उसको जब क्रिएट किया जा रहा था उसको जब खड़ा करते समय आप विश्वास नहीं करोग कि लोगों ने मतलब किस तरीके से सहयोग दिया महिलाएं अपना चेन निकालके ठेला वाला अपना जो भी उससे बन पड़ा मतलब लोग ऐसे लगता था कि उन्होंने एक आवाहन दिया और आप समझ नहीं सकते हो कि कितना कितना पैसा ओल ओवर दी सब कॉंटिनेट अनिन पैसे नहीं दिया ना सबसेट्री अलाइंस था इंको देवर बाउंड बाउंड बाई लीगल लिनों वह उन्होंने पूरा एग्रिमेंट साइन किया महराज आप जोदपूर ने वह पूरा अपना जोदपूर लांसर्स दे दिया महराज आप दरभंगा ने आइधिंग ही फाइटर एरक्राफ्ट मैं सिर्फ इतना ही कह रहा हूं कि राजनीतिक रूप से आर्थिक रूप से अंग्रेजों हैं आपको मरसनरी बनने पर मजबूर किया और कल भी अगर कोई इन्वेडर होगा बाहरी ताकत होगी वो भी आपको मरसनरी बनाएगी जो लोग हमारे खलि इड़ा और इसमें है वा अलड़ी प्रोसेस ताप देख रहा है शुरू-शुरू मैं मैं तो शहरान हूं चंडीगड़ बोई कमिशन दे यूस आर्पी अरे क्या यार इस इतन अगरेशन तो सेलिबरेट शोएन गुरुदेव शिंग सम्थिंग यार फंगाप्र ने वी इस अगनो के इस तो शेलिबरेट I consider them mercenaries, तो वही होगा, एक दो जनरेशन के बाद आप देखें, एक ही जनरेशन के बाद, आप देखेंगा, मैं तो यह सारे एरोपेंस की सेना मैंने देख चुका है, मैन पावर की बड़ी क्राइसिस है, यही लोग बनेंगे, और यह आपके खिलाफ लड़ेंगे भी, तो आ यहां से जो यह जो रोना रो रहे हैं यह, कि हमको mercenary बोल दिया, आप बतहीने साब हर साल, फॉज से कितने लोग foreign countries में जा रहे हैं, मैं तो जब से commission हुआ तब से देख रहा हूं, तो उनके बच्चे क्या वहां पर सब physics और यह करेंगे, उसमें कोई सेना में भी जाएगा, तो उसको क्या कहेंगे आप, उसको आप patriotic Indian बोलेंगे, अरे तुम माल की लालच में वहां गये, तुम science पढ़ने नहीं गये थे न, ऐसे भी science हमारे आज़ादा विक से थे, तुम तो माल कमाने गये थे, उसके लिए तुम गये, तो इतना बोल दिया, तो आपको इतनी ज़ आपने एक तरफ, देखो, इसको contrast कीजिए, मैंने एक तरफ कहा कि सुबाश चंदर बोस ने जब खड़ी किया, खड़ा किया अजाद हिंद फौच को, तो महिलाएं, मैंने कहा किस तरीके से, जो जिसको बन पड़ा, इवन इन 62 और लेट में टेल यू, माई ग्राइंड मदर उन्होंने अपने पांच तोले का चेन दे दिया था, जब वो हो रहा था, जब उन्होंने डोनेशन समागे थे, इंडियन से, पांच तोले का चेन उन्होंने, फेलोस एट कम, शी ज़स्ट उपने इट, जब उन्ह ने किया तो बहुत लोगों ने, मतलब वो कोई exception नहीं थे, सबी लोगों ने किया, वो, वो cause के लिए किया था, उन्होंने, लेकिन second world war में क्या हुआ था, second world war में, मैं individuals को नहीं blame कर रहा हूं, जो लोग भरती हुए थे, उनको नहीं blame कर रहा हूं, मैं उस समय की, जो हमारे slavery के, जो पहलू है, जो अगली पहलू है, उसको मैं उजागर कर रहा हूं आपके साथ, second world war में क्या हुआ साथ, कि जब ये जैपनीज आ रहे थे, तो इनको लगा, कि ये सीधे बंगला देश होके, और ये कलकता में चले आएंगे, और आज तक मुझे भी नहीं समझ में है, म पढ़ा है बरबा कैमपेइन को, क्या खिर उन्होंने ये रास्ता क्यों नहीं लिया, क्या कारण थे, तो इनको लगा कि ये सीधे कलकता में घुश जाएंगे, अरकांस के थूँ, तो इन्होंने जितने नाव थे, या तो उसको डिस्ट्रॉई कर दिया, या उसको जब्त कर के रख लिया, आपको मालू है बंगला देश एक रिवेराइन टरेन है, अगर आप बंगला देश के उपर से फ्लाइ करेंगे तो आप केवल नदिया ही नदिया देखें, तो इसलिए वहाँ पर में जो ट्रांस्पोर्टेशन, कम्यूनिकेशन का जो मीडियम था, वो बोट अब जब आपके वो गुड्स नहीं इदर से उदर ट्रांस्पोर्ट हो रहा है, लोग भूखे मर गया, मिलियन, अट लिस्ट अ मिलियन डाइड इन आर्टिफिशली क्रियेटेड फैमिन, और जो भी वहाँ का जो अनाच था सर प्लस, वो सारा का सारा अनाच चला गया वो, इन वर्ल वर टू एफ़र्ट, तो आप दोनों को कॉंट्रास्ट कर लीजिए, नौ यू टेल मी वर विच साइड, कल मैं टेलिविशन पर देख रहा था, बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े बाते करें, तो अब मैं फॉज में रहा हूँ, हमने जब कमिशन हुआ, एक Field Marshal Slim की किताब है, Defeat into Victory, तो वो तो मैं थोड़ा बहुत Indian Military Academy में पढ़ा था, उस समय कमी बात समझ में आती थे, लेगे जो भी समझ में आया मेरे, तो उसमें हमको, you'll be surprised to know, कि that, ये Field Marshal Slim had the goal to call INA rag-tag soldiers, Jiffies, कोई contest नहीं किया, India should have protested, Indian Army should have protested, आप एक, मेरे को किसी भी आर्मी के exam में, एक, आप question मुझे दिखा दो, what was the contribution of INA towards the freedom movement, एक question हमको, हमको दिखा दो, on the contrary, what we were told, I can't even describe, कि Subhash Bose was did, Subhash Bose was that, because there, जो ये ये रोर है न, जिन लोग का आपने फोन पे नाम लिया, ये साले, sorry, I'm very sorry for this thing, ये वही लोग है, जिनके पुर्वजों ने ये प्रोपगेट किया है, इतनी गंदी गंदी बात हैं ये सुभाश चंदर बोस के बारे में, आप इन से पूछिए, उसमें क्या, वो डिफीट इन्टू विक्टरी में, कितना disparaging वे में सुभाश चंदर बोस के बारे में, लिखा हुआ है, और इसको इन्हों ने प्रोपगेट किया, मैं जिस स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ, अब विक्टोरिया क्रॉस, जो जीतने वाले थे, उनका नाम था जनरल पीएस भागत, बहुत बहुत शांदार वेक्तित्व, बहुत शांदार सोल्जर और बहुत शांदार एड्मिन्स्टेटर उन्हों बाद में दामोदर वैली कॉर्परेशन का उनको हेड बनाया गया था, और उसमें एक मैग्जीन निकलती थी, इलस्टेटीड विक्ली उप इंडिया, उसमें ये लेखा हुआ था कि जनरल स्वंग इस बैटन पावर फ्लोड, तो अभी इंडिया इंटरनाशनल सेंटर में कोई फंक्शन था, तो उनकी जो पुत्री थी, उनकी बेटी, उनसे किसी ने मुझे मिलवाया, तो मैंने उनको बोला कि और फादर वोस फ्रम माई स्कूल ये वो, तो उनने कहा कि I am writing a book on my father, I said yes you must, लेकिन मैं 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 बोला, मैडम एक चीज, प्लीज कैरी अ सेपरेट चैप्टर, on your uncle Tony Bhagat, General Bhagat had a brother, Colonel Tony Bhagat who was from our school, he was sword of honor Indian Military Academy, और Second World War में, he had joined INA, अब INA join किया तो उनका तो मतलब करियर खत्म, I said he was no lesser soldier, देखे साब, आप अपनी पूरी भविष्य बलिदान करने, इससे बड़ा बलिदान कोई नहीं होता है, और मैं आपको बता रहा हूँ, वैभव जी, कि मैं उनसे ऐसे, कोई उनको पहचानता नहीं थे school में, one day I was having, he said I am Colonel Tony Bhagat, I joined INA, ये वो, and then he told me that General Bhagat was my brother, I said look at this, ये सारा narrative का खेल है, ये सारा narrative का खेल है sir, तो मैं उस उस नजरिये से, अब कुछ लोगों ने उसमें बड़ा, की अच्छा, आपको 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 आपको, कंमान यार, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं बोला कि उस समय की सारी बवस्ता ही ये थी, बट पोस्ट इंडिपेंडेंस, आप, आप कैसे जानते हैं जल्मानिक शौक को, आप किस रूप में जानते हैं, जल्मानिक शौक मैं, वो गेव विक्ट्री इन 1971 वार ठीक है ना अगर वो एक हत्तर की लड़ाई में अगर वो विक्ट्री नहीं देड़ा है यूड आप बींच अनदे जैनरल हम लोग उनके पोस्ट इंडिपेंडेंडेंडेंस जो उनका कॉंट्रिबूशन है हम उसके लिए हम जाने जाते हैं लेकिन वह एक अध्याय था हम उस अध्याय के बारे में जब हाँ जब आप किसी आदमी की जर्नल मानिक शौजा से परस्नालिटी की जब आप विशलेशन करते हैं तो आप कहते हैं कि यार की फॉट बेरी वेल ब्रेवली इन सेकंड वल्ल वर अलसो ब्रेवली बट इस कॉंट्रिबूशन इन सेवेंटी विक्री वुड नॉट विडाओ विडाओ जर्नल मानिक शौजा तो हम तो पोस्ट इंडिपेंडनेंस तो वही तो जर्नल बक्षी ने कहा कि आप ये ये इसको फॉल्स इकुवेलेंस आप कैसे कैसे बना सकते हैं इसको ये हमारा ये हैं तो नेरेटिव करेक्ट हो रहा है लेकिन ये जो बखवास कर रहे हैं ये आके यहां पर मैंने टीवी पर सुना यह बहुत सारे ये इन से पूछना मैं तो बोला तो कि एक एक बार इनको बता दो एक क्वेस्चन दिखा दे किसी भी आर्मी के एक्जाम में प्रमोशन नहीं रही होते हैं तो 1968 तक सुभास बोस पर यहां पर हम MI5 को क्यों रिपोर्ट कर रहे होते साथ हैं ठीक है ना अभी वाले नहीं पहले वाले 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 शलूटिंग और सेलिब्रेटिंग दा कॉज अफ इंडियन नाशनल आर्मी अब आप इंसे पूछोंगे तो हम हैं मैंने बात किया इंसे यह कहते हैं नमक हलाली है अब नमक आपका अंग्रेज की तरफ है या आपका किसी का कोई सोचता है कि मेरा नमक तो भारत माता का है अब कुछ लोग कहते हैं नहीं इनने एक्सिस पावर्स के लिए लड़ा और वो फासिस्ट के लिए अरे कॉम आन यार यह जो आपने डेफिनेशन से बना रख है ना फासिस्ट और यह वो यह रिविजनिस्ट है यह फासिस्ट है यह मौडन है तो जैन के तिरतंकार्स थे यह बुद्ध भगवान थे यह वो क्या थे वो मौडनिस्त थे या रिवाइबलिस्ट है क्या थे वो फासिस्ट थे क्या थे बट धर यह रिल्वेंट टुडेंट बिकाद आज भी वह इवं जिसको आप मौडन यह कहते हूं उनका ते हैव प्लेस्ट देर फिलोस्पी वोक तो यह यह समस्य है हमारे हाँ यह narrative अब है क्या कि वह जैनरेशन तो अभी गई है साथ जो मैं यह कह रहा हूं नहीं यह फ्रॉड्स वाली जो जैनरेशन थी आधे देवर टॉन बिट्विन दे टू वर्ल्ड वह यह चीजे अब ऑक्सवोर्ड किसी को भेज दो तो वह बहुत बड़ा आदमी बनके आ गया है कोई MRCP करके आ गया तो बहुत बड़ा आदमी है पाक्सवारों में पटना में देखता था कि यह यह लॉट रहे MRCP करके यह MRCOG करके महिला लॉट रही है टुड़े डॉटर इस डॉक्टर आज यह कहते हैं कि आप जहां हो वहीं आप बैठे पैसे ज़रूद ले लेंगे यह इतने और अपने आपको relevant करने के लिए क्या करेंगे कि यह बोलेंगे कि application का बस window 15 minute का है तो 15 minute में जो भर गया ता अब नाचरली लोग आज इतना भवय वह बनने जा रहा है कि जहां पर किंग जॉर्ज के कहीं पर प्रतिमा होती थी आज इतना भवय वह बनने जा रहा है है इसका मतलब कहीं तो under current था ना सर कहीं तो under current था वो under current उसको एक रास्ता मिल गया और रास्ता मिलता है जब आपकी जो बेवस्ता है वो बदल जाती है तो तो education देखिए ठीक है आपका कहना बिल्कुल सही है कि किताबों में क्या लिखना चाहिए लेकिन आप यह समझे कि कितना बड़ा symbolism है आप imagery देख रहे हैं यह जो central विस्ता प्रोजेक्ट जो बन रहा है पाल्या मेंडशिफ्ट कर रहा है उसका वो देख लीजिए आप जो नेता जी का जब बन जाएगा तो पूरी जो आपकी imagery है वो बदल जाएगी और मैं अध्या और विश्वनात मंदिर भी उसी संदर में देखता हूं कि आपकी पूरी imagery बदल जाएगी और सरकारे केवल देखिए दुनिया की कौन सी सरकार है जो सड़क और हवाई अड़नी बन वाती है सब लेकिन सरकारों को ये भी तैय करना होता है कि वो सड़क पर विचारधारा कौन सी दोड़ेगी समझ रहे हैं मेरी बात नेशन बिल्डिंग सड़कों से होता है लेकिन अगर सड़कों से आपके यहां सिंगू बॉर्डर वाला अगर तमाशा देखने को मिले तो उससे रास्ट का निर्माण नहीं होता है सड़कों पर अगर खालिस्तानी का कब्जा हो और जिहादियों का कब्जा हो उससे रास्ट का निर्माण नहीं होता है लेकिन सड़कों पर अगर सही विचारधारा जो की इस धर्ती की जो मूल विचारधारा जो है वो विचारधारा दोड़ेगी तो आपका रास्ट का निर्माण होगा तो बच्चों का बिलकुल आपकी सरकार है आप जो पाठे करम है उसमें तबदिली लाने की जरूत है अब जैसे आजाद हिंद फौज पे कितनी सारी चीज़ें हैं कि डू यू नो डैट या इने ट्र का जो हुआ था जिसमें ये लोग सब हीरो बन गए थे उसके बाद एक ट्रेन एक ग्यारा सो लोगों की ट्रेन हजार किलो मिटर का रास्ता तैय करके वो पहुंचती है मुलतान महां जाके इनका क्या हुआ कुछी को नहीं पता है एक कैम्प निकाल लगाए गया था कैलकटा में बंगाल में किस जगह पे नाम मुझे याद नहीं है एक दिन रात को फाइरिंग होई लोग कहते हैं कि सैकड़ो आएने वाले जो थे उनको मार के वहीं पर उनकी लाश्य कहीं फेकती गई ठीक है ना अब ये सब चीज़ें जा रही हैं और उसके बाद आपको ये नेता जी सुबाश चंदर बोस के जितने डॉकुमेंट्स थे वो अगर आप सोचते हैं कि वो आएंगे मुझे नहीं लगता है वो कभी नहीं आएंगे लेकिन यू कन पुट टू एंटू टू टूगेदर एक उनका सातीर था हभीब तो उस वो जब बच गया तो हभीबुर रह्मान को गांधी ने बुलाया बोले बिटा हुआ क्या था तो उसने जब पूरी व्याख्या मतलब उसका डिस्क्रिप्शन दिया एक्सिदेंट का तो वेंट गांधी सेट आइड टूट टूट इसमान आप गांधी सेट आइड परसन की परसन जिसने और्गनाइज किया था यह जो ट्राइवल्स को मतलब ट्रेनिंग और आम्स देने में तो ऐसे ऐसे भी लोग थे लेकिन जितने जितने लोगों ने धोखा धड़ी की थी सब को नेहरू ने री हैबिलिटेट किया एक भूसले भूसले था उसको मंत्री बनाए गया यह शान अवास खान यह पिशावर का रहने वाला था पाकिस्तान आर्मी ठीक है ना यहां नेहरू ने बोले यहां तुम आजाओ मांत्री सो एवरीबड़ी वज रिवाड़ेट तो इतिहास अपने आप आ रही है पाथे करम से ज्यादा पाथे करम तो चलो बच्छों को जो पढ़ाया जाता है इंप्रिश्नेबल माइंड से ल लेकिन उससे ज्यादा है कि इन चीजों पर रिसर्च होनी चाहिए यह किताबें लोग अब रिसर्च कर रहे हैं होता क्या है कि जब फिजा बदलती है जब बदलता है तो चीज ही अपने यह वन फिंग लीट्स तो अनएधर वन वाइभाव विल यू विल यू विल यू पॉन सो मेनी वाइभाव्स पॉल एराउं आट यू मस्त वी वाचिंग हमने तो जब शुरुवात की थी तेलिविजन वरं तो अकेले थे लेकिन आज आप देख ली जी इसको कोई नहीं रोक सकता साब यह इस जएस जस्ट आइडिया जिसको कहते हैं ना अधिया फूस टाइन हम हम उसको कोई नहीं रोक सकता लग्र तो रुचीका फिर क्या समझाया इस वीडियो से और क्या तुम्हरे विचार हैं इसके बारे में i would first say कि जैसे की title clearly explained कर रहा कि इसमें R.A.C. N.S.N.S. और जिस्कास किया कि why and how British Indian Army was a Marie Sindhri Army तो उन्होने कई incidences discuss कि इसमें World War I, World War II और Anglo-Sikh War, Anglo-Maratha War तो यह मतलब काफी चीज़ने डिसकस की और basically मुझे जो point उन्होंने raise किया जो अच्छा लगा वो यह था कि INA की contribution और उनकी bravery के बारे में जाधा बाते नहीं की जाती और जाधा literature भी नहीं है That is a good point I think What do you think? जिनको सरकारी नौकरी करने का शौक होता है या उनके पास ऐसी skills होती है जिनको या skills British नहीं दी होंगी हो सकता है उनको train जैसे lawyers train किये गए या teachers train किये गए scientist train किये गए वो उसी तरीके से train किये गए ताकि वो British के interest को ही जो है वो serve कर सके तो वहां तक बात ठीक है लेकिन जो बा हूँ उसका reason यह है हमने एक छोटे होते एक story पड़ी थी मैं पंजाब से हूँ तो हमने पंजाबी में यह story थी उसका लेकिन context यह था कि एक बंदा अपनी family को लेके migrate कर जाता है Canada में और उसके बच्चे वो है वहां पे होते हैं Canada में बच्चे होते हैं लेकिन वो उनको सिख historic place है वो हमारी historic place है उस बच्चे को ना समझ में नहीं आता उस बच्चे को लगता है कि मेरी homeland Canada है और मैं किसी foreign country में जा रहा हूँ तो he always feels like that जैसे जैसे बड़ा होता है उसके दिमाग में यह confusion रहती है कि मैं Canadian हूँ या मैं Indian हूँ और लेकिन बाद में उसको समझ में आता है आपने जो अपने बच्चपन में देखा है आपने आसपास देखा है आप इंडिया में रहें आपने आसपास जैसा महौल देखा है जैसा culture आपने देखा है वो आपने experience किया है that's why it's ingrained in you वो आपसे कोई नहीं चीन सकता इसी तरीके से इस बच्चे ने यहाँ पे जो experience किय है और यहाँ पे जो आसपास देखा है अपने वो इससे कोई नहीं चीन सकता तो उनको आप Mercedes मुझे मेरे view में नहीं कह सकते क्योंकि वो वही पैदा हुए उन्होंने वही चीजें देखी है उन्होंने हमारे जैसे जो हमने experience किया वो उन्होंने experience नहीं किया तो इस तरीके से उनका वही mindset है और वो वैसे ही काम करेंगे उनकी and that's correct in my opinion इसमें कोई गलत नहीं है क्योंकि उनकी allegiance और उनकी जो honesty है वो first to their motherland होनी चाहिए जो उनके parents की motherland है वो उनके parents की ही motherland है at the end of the day तो ये point जो है इससे मैं थोड़ा सा disagree करता हूँ लेकिन बाकी जो बाते इन्होंने क जहीं हैं अब मैं बहुत सारी examples ऐसी दे सकता हूँ ये तो आप उनकी बात कर रहे हैं कि जो Indians Canada में आए हैं मैं बहुत सारी examples ऐसी दे सकता हूँ जो French citizens हैं और जिनके बच्चे इंडिया में पैदा हुए Americans हैं जिनके बच्चे इंडिया में पैदा हुए I know few of them और उनके बच बच्चे हुए तो वह बच्चे तो इंडियान citizen रहेंगे ना वह बच्चे की तो इंडियान ही रहेगी तो इस तरीके से यह थोड़ा सा एक पॉइंट पे मैं disagree करता हूँ बाकी I enjoyed the video और इनमें इसमें इनोंने बहुत से अच्छे पॉइंट भी रेस किये कि जैसे जलिया वाला बाग में जो हुआ वो ब्रिटिश आर्मी तो थी नहीं ब्रिटिश में तो इंडियन लोग ही थे वही फ्रंट फेस थे उनका और वही जो है वह अटैक्स भी वही करते थे जिन्हों ने भी बगत सिंग जी को पकड़ा यह और लोगों को पकड़ा जंद आजाज जी क पकड़ा वो सब इंडियन ही थे लिए जो ब्रिटिश के लिए लड़ रहे थे तो वह पॉइंट्स बिल्कुल सही है उनसे मैं अगरी करता हूं लेकिन जो इमिग्रेंट्स वाला इशू है यह एक डिफरेंट परस्पेक्टिव में सोचने की जुरूरत है इसका दूसरा प अगली वीडियो में तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लेजिए और बैल आइकन को हिट कर दीजिए यह वीडियो हमें फरमयश से मिली थी तो आप भी ऐसी फरमयश जो है हमें कमेंट सेक्शन में देते रहिए किसी पॉ और थैंक्स और हमें मज़ा है यह वीडियो देखके और ऐसी ही मज़ेदार वीडियो आपके साथ बैठके देखते रहेंगे तब चलिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए स्टे सेव स्टे हल्दी बाइबाइ